नमस्कार दोस्तों, Bhakti Nagri यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जितिया व्रत की कथाओं में तीन कथाओं का वर्णन मिलता है। इस वीडियो में चील सियार की कथा सुनाएंगे। जितिया के कथा के अनुसार एक बार एक चील और एक सियार ने कुछ महिलाओं को पूजा करते हुए और उपवास करते हुए देखा तो खुद भी इसे करने की कामना की। दोनों हिमालय के नर्मदा नदी के पास जंगल में रहते थे। उपवास के दौरान सियार को बहुत भूख लग गई, उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वह जाकर चुपके से मरे हुए जानवर को खा लिया। दूसरी ओर चील ने पूरे समर्पण के साथ व्रत का पालन किया और उसे पूरा कर लिया। अगले जन्म में दोनों ने मनुष्य के रूप में जन्म लिया। चील के कई पुत्र हुए, वह सभी जीवित रहे, लेकिन सियार के पुत्र होकर मर जाते थे। इससे बदले की भावना से उसने चील के कई बच्चों को कई बार मारने का प्रयास किया, लेकिन वह सफल नहीं रही। बाद में चील ने सियार को अपने पूर्व जन्म में जितिया व्रत के बारे में बताया कि ऐसे ऐसे तुमने व्रत करके व्रत को पूरा नहीं किया। सियार ने इस जन्म में व्रत को पूरे श्रद्धा भक्ति से पूरा किया और संतान सुख को प्राप्त किया। इस तरह यह व्रत संतान सुख की प्राप्ति के लिए जगत प्रसिद्ध हुआ। तभी से ही संतान की लंबी उम्र और कल्याण के लिए जितिया व्रत किया जाने लगा।